नहोशकार विचार बंतन में आपका स्वागत है आज 137 तिनों के अंतराल में एक बार फिर महेंगाई का जवर्दस्ट जटका लगा गैस सिलेंडर के दाम पचास रुपए बढ़ गए पैट्टोर डीजल के दामों में 82 प्रस्ट की नहीं बलकि 82 पैसों की ब्रद्धिकर दी गई वही दूसरी और ये भी रहा कि डीजल के दाम पहले ही बहा दिये गए थे जहां पर पचीस रुपए का फर्क दिखाया गया था ठोक में दूद के दाम पहले ही बढ़ गए थे सिएनजी के दाम पहले ही बढ़ गए थे मैगी काफी के दाम पहले ही बढ़ा दिये गए थे और सीधे तोर पर ये देखा जा रहा है कि अभी दाम और बढ़ेंगे निश्चित रूप से जब ये इस्टिती आई तो इस पर पतिक्रिया भी बहुत तेजी के साथ आई है राजनेतिक दिश्च से भी देखा जाए हमारे सपा सुप्रीमो अखली से अदों ने कहा देखो चुनाओ खत्म और महगाई स्चुरू वही दूसरी ओर कांगरेस की पतिक्रिया आई भाजपालाई महा महगाई और तीसरी ओर जो जहा बच्चन ने कहा ये कौन लोग है कि इनको चिता दिया गया उनकी भी पतिक्रिया आई पतिक्रिया सब और से आ रही है लेकिन सवाल ये उठता है कि ये महगाई क्या वास्तों में एक स्वाविक पतिक्रिया के तहत है क्या एक मजबूरी है और क्या इस मजबूरी को नहीं टाला जा सकता था क्या महगाई की मार्स से जनता को बचाया जा सकता है ऐसे तमाम जलन सवाल है और इनका हम जवाब लेंगे आज के इस विचार बंतन में हमारे साथ है भारती जनता पार्टी से दीपक कुमार मिर्श जी मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दीपक जी एक जाने माने चार्टर एकाउंटेंट भी है और बड़ी बारिकी से अर्थ को सम बसते हैं इसलिए बताएंगे क्या खिर क्यों ऐसी स्वितिया पैदा हुई और हमारे साथ में डॉक्टर नितेंद्रियादो हम उनसे भी समझने की कोशिश करेंगे खिर पिरोध क्यों और क्या इसका कोई भिकर्प है सबसे पहले दीपट दीप जी मुझे सरा बताईए कि यह जो एकदम महेंगाई का जटका दिया है आम दिन को इसके बारे मैं आप क्या सोचते हैं जब से रूश और उक्परेन का युद्ध चलना है तब से यह आशा की जा रही थी कि कि किसी ने किसी ने महेंगाई बढ़ी है तो तो वो महेंगाई बढ़ी है और सबके सामने उसका रिजल्स आया है लेकिन क्या एक चर्चा ये भी है कि आप चुनाव जब खतम हुआ तब आपने महेंगाई बढ़ा दी एक ये भी चर्चा ठीक है अगर आप सकता थी तो आप कह सकते हैं कि आज जो है कच्छे तेर के दामों में 40% कि प्रती हो गई है लेकिन कच्छे तेर के दाम पहले भी बढ़ गए हैं जो सौट डालर बैरल के हिसाब से बढ़े थे आज 118 हो गए इसमें भी दो राएं नहीं है तो ये क्या आप इंतिजार कर रहे थे हवारी सरकार इंतिजार कर रही थी कि जब मौका मिलेगा तब करें क्योंकि कही ऐसा लाओ कि चुनाओ पर असर पड़ जाएं बिल्कुल ये तो होता ही है यह मनलब कहीं नहीं जब चुनाओ को राजनेतिक देल लड़ गये होते हैं तो उसमें कहीं यह तो रहते है कि किस-किस चीज का प्रवाव जो जनता को पर पढ़ने वाला है तो इस चीज को रोकने का प लिए जब बात से उपर होगे कि नहीं टाला जा सकता है तो उसको आगे बलाये गया है नितेन जी आप क्या से भी प्रक्रि जो है पतिक्री आए गई है लोग समझ रहे हैं जानने की कोशिश कर रहे हैं और भिरोज भी आपकी और से आगया है क्यों जब ये दिनिया जानती है कि उक्रेन और रूस का यू बिच्छड़ा है कच्छे तेल के दामों में एकदब एजाफा हो गया है एक मजबूरी है उसके बाद जूद भी आप लोगो विरोच करेंगे ये कहा कि नीती है सबसे पहले तो मैं आपके दर्सकों को और आपको इस होली की बहुत-बहुत सुबकामना देता हूं और कानपुर चुकी गंगा मेला है पर वैकल गंगा मेला है उसकी ये आपको और आपकी पुरी टीम को और दर्सकों को बहुत-बहुत सुबकामना है डाक्टर साब इस प पार्टी की नियत ही नहीं है कि गरीब मदूर मध्यां वर्गी लोग सुख और चैन क्या जीवन जीने लगते हैं तो इनका मानसिक विकास होगा और मानसिक विकास होगा तो इनकी जो छलावे की नीतियां है इसको समझने की कोसिस करेंगे और पिर इनके एजंडे में चलते है है यह आज का लेजंडा प्लांट कर रहे हैं और आप देखिए कि यह आज तो जो आज का रेट है वह एक सो नौ रूपए नौ डालर का रेट है यानि कि 8000 रूपए का 8200 रूपए का भारती मुद्रा के हिसाब से प्रति बैरल का रेट है आप इसके बहुत पीछे जाए ज हुआ था जुलाई 2008 में 147 तसम्मलोग दो साथ डालर तर्द वेलर का रेट हुआ करता था यानि आज की मुद्रा के हिसाब से बारती मुद्रा के हिसाब से 11,200 रुपए का जब रेट अच्छे तेल का था तब इस देश में 50 रुपए में डीजल पट्रोल और 34 रुपए में डीजल विका उससे मैंगा आज भी कूडल नहीं है और यह भारती जंता पार्टी की जब सरकार में 2000 र रुपए तक आपने देखे यह चुनाओं को देखते हुए जिसको लालीपाप कह सकते हैं उसको इन्होंने थोड़ा सा कम कर दिया और इसके बाद उसको रोप दिया कि चुनाओं में 5 राजियों के चुनाओं है जंता में संद्य दिया कि देखिए हम बड़े जन कल्यानकारी और जन इसी लोग हैं और हमने आपके पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बड़ उत्री कर दी इनका दो चेहरा देखने को आपको मिलेगा एक चेहरा यह है कि जब यह सरकार में होते हैं चुनाव नहीं होता तो यह कहते हैं कि पे जनता को सस्ती दरों में और आरामद आए चीजें एक महगाई कमो उनकी नियत नहीं है इसलिए यह चीजें अनावस्य ग्रूप से बढ़ाई जा रही हैं अभी आज 109 रुपए का रेट है कच्छे तेल का यहानि आप देखिए कि और प्रूराज प्रट्रोल के रेट जिस उनके सारे बड़ा नेता सरकों में होते थे आज किसी भी नेता की कोई प्रत्क्रिया नहीं आ रही है क्या इनके लिए जनता सिर्फ खिरे मकोड़े हो गई है एक बाप दाई जी हम आपकी सब्बास होना है जिए आप बार बार एक सब्द कहते हैं कि सरकार की नीत और नियत आपने ठीक कहा है नीत तो है लेकि कौन सी सरकार ऐसी होगी जो अपने जनता पर अनावस्यत बोज़ डालेगी महिंगाई की मार से उसको तरस्ट करेगी कौन सी ऐसी सरकार होगी मैं तो नहीं समस्तौं को इसी और आप बार बार ये हमको सम्झाने की कोशिश कर रहे हैं कि बीजेपी गौवर्मेंट की नियत नहीं है और वो आम जन को बस बिल्कुल महिंगाई की मार की चपेट मिलना है आखिर क्यों राना चाहती है उसका तुकार बताई है उनको देखिए प्रमा जी ये सोच का फरक होता है एक सोच होती है समाजवादी समतावादी एक सोच होत हो कमजोर हो मजलूम हो सोचित रहे पीड़त रहे और वो सिर्फ दो वक्त की रोटी खाने को ही विकास समझे और दूसरी सोच होती है कि हम संभो बराबरी पर ले जाएं यह सिच्छी तो पड़े लिखें हो समझ आरो इनका स्वास ठीक रहे सिच्छा का इस्ता ठीक रहे त भारती जनता पार्टी की और उसके पीछे की जो सोचे चाहत गुरू गोलवर्कर का सुच्छा बंचा ठाट को देख लीजिए उस पर वाकादर की है कि चंद लोगों के हाथ में पूंजी हूँ और अधिकता जो चंता हो वो बहुत कमजोर हो वो सिर्फ दो रोटी खाने को विकास समझें कमजोर रहे पिडित रहे तो उनका उपर आसानी से किया जा सकता है इसलिए भारती जनता पार्टी के लोग आप जन्वानस को कमजोर पिछडा सोशित और बंचित रखना चाहते हैं जनसुविदाओं से जिससे कि कमशकम उनका मांसिक विकास ना हो और वह आ यह दो तीन बाते कहीं आपने देखा यह कह रहे हैं इनकी बातों से तो यह लगता है कि जिससे कि जान मूझ करके महिनाई की मार्ट जो है आम जन्पर की जा रही है क्योंकि इनका पहला है कि जिस दिन आम जन जागरूख हो गया जिस दिन आम जन्वे मांसिक विकास हो गया वो सोचने लगा तो निश्चित रूप से आस्था धर्म भुवी करण ये सब बाते नहीं चलेंगी राजनीत में और आप जन को गुमरा नहीं किया जा सकेगा इसलिए चाल बूच करके उनको गरीव रखो उनको इतना सोचने मत दो दो रोटी देते रहो जैसा कि लोГ कहते हैं और इनमें एक बात और बिथुः समझ आती है कि लोग कहतें कि ये बाते केरण में क्यों नहीं होती हैं केरण में क्यों नहीं ये आस्था का चलता है कि अगर लोग जो है जागरूख हो जाएंगे उनका अगर दिमाग चलने लगेगा तो वह दुरूवी करन में नहीं पसेंगे बिल्कुल सही बात है और दुरूवी करन में आदमी नहीं फस रहा है उसी का रिजल्ट है कि पिछले अग जो अभी पांच राज्यों को चुना को सफलता में वह इस बात का रिजल्ट है कि चार राजीट की पुर्णा फिर्ष सरकार व्न लगी है तुस बात को समझने लगी है है कि उसके लिए हित में क्या है उसके हित में क्या है ओ सरकार की नियत और ने ती उसको पूर विष्वास है क्योंकि बहुत हुँ तो आजमीं सो सकता है खे fossils की आजमीं मौलों कौना होगा नहीं को क्योंना हुँ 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 तो एक दिन सोता रहे गा 2014 प्रवलबबों को चुनआ हुँ हुँ नहीं इसके पहले कि जनता सरकार के बारे में उसकी नियत के बारे में उसकी नियत के बारे में कैसे सोच रही है तिक बार जनता को इस बात का पूर्ण विश्वास है कि ये देश माननी नरेन मोजी जी के नेतरत में और प्रदेश माननी योगी जी के नेतरत में बिलकुर सही डंग से काम कर रहा सो रहा है चाहा है वह बच्चों के अध्धन की दर्शिते हो आटेकल कालेज्च खोले लिए हो चाहे किस तरीके से संसाधन और साधन सरकारने उपलब्द करा रहा है ह। वह इस बात के लिए लिए आपस में जिसक्तन कलने भाइव विपक्ष की जिम्मेदारी है और धर्म भी है कि वो belुत करें लेकिन होता क्या कि जब विरोध करती यह ने लिग्शक लिकिस्टा का इसको समरतानी बिलता है खो Push कि विपक्ष जो बाते उठाता है उसका जनता समझें क्यों नहीं कहती है इसलिए नहीं कि उसकी यह महिंगाई को जहलने की शमता हो गई है क्या वह समझने लगी कि ठीक है महिंगाई जल नहीं है तो या उसके सामने कोई और बुद्धा होता है जिसको देख करके वो सबसाहिने के लिए तयार है व्यक्ति के जीवन में उसके अपनी प्रियार्टी होती है उसकी प्राथमिक्ताओं को अपने हिसाब से तय करता है उसको लगता है कि हां ठीक है महिंग है कि हां यह ठीक है रूस और उक्रेन का यूद चला इसलिए हो सकता इस तरह के समस्या खड़ी होई हो और सरकार मुका मिलते ही इसको ठीक करेगी इन सब चीजों को बाकी जो चीजे है वो देख रहे कि बाकी चेत्रों में सरकार लगातार हम लोगों के फेवर में काम कर रह है तो वो अपनी प्रात्मिकताओं को प्ते करके सरकार को इस बात के लिए मौका देना चाहती है कि देखती है कि यह ठीक है आपने यहां महिंगाई बढ़ा ही हुई मनलक कुछ चीजों पर महिंगाई बढ़ी दो बाकी चीजों पर व्यक्ता है हमारी दुरुत भी है ठीक हमती है तो इसलिए वो सरकार को पुना मौका देती है बार बार काम करने के मौका देती है और अपने मुहर से अपने विजल से सीको पास करती है ठीक बात हाथ हमिन चोटा सा अप refreshed लेह के बाद आपका इक बार फिर स्वागत है इसी भीज हमारे साह जूड़ गये कॉंग्र डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ गए है पिछले दिनों लगातार दाम बढ़ने के प्रक्रिया चली रही है और जो देखें कि फर्वरी में ही जो फुटकर जो महेंगाई दर थी वो 6.07 थी जो डीजल बैंक है वो भी कहती है कि भाई दो से और तीन पीजदी से जादा महेंग अगर आप देखें तो उसमें भी लगातार बढ़ोत्री हो रही है तो कॉंग्रेस इसको कि शुरूप में देखती है सबसे पहले तो मैं होली और गंगा मेला की हार्दिक शुपकामना आपके जीमडी चैनल के सभी धर्शुकों को देता हूं और कांचपुट सहरवासियों को भी होली और गंगा मेला की बधाई देता हूं आदर्ली वर्मा जी चुनाओं में कई डिबेटों पे आपने हमें आउसर दिया और हम अपनी हर डिबेट पे इस बात को कहते थे कि आज चुनाओं मुद्दों पे नहीं हो रहा है आज अगर चुनाओं हो रहा है तो जातिवाद और भगवा कराओं तो आज आपके सामने जो परिणाम दिख रहे हैं और आने वाले पांच वर्सों में भी जो परिणाम दिखेंगे उसका कारण यही है निश्चित रूप से जनता भी इस बात को जानती थी हम लोग भी जानते थे कि चुनाओं बात चाहे गैस लेंडर हो पेट्रोल हो डीजल हो इनके दाम बढ़ने हैं लेकिन इस तरीके का जनता के बीच में भगवे रंग का चस्मा लगा दिया हमारे भारती जनता पार्टी के लोगों ने और समाजवादी पार्टी लोगों ने जातिकत आधार पे जो चुनाओं को आमने सामने लड़ा तो निश्चित रूप से वो मुद्दे उस वक्त कि यह कह रहे थे किसाब यूक्रेन में युद्द चला है रशाय के बीच में युद्द चला है तो पेट्रोल के दाम तो बढ़ने ही बढ़ने हैं जनता यह जानती है तो निश्चित रूप से हम लोग भी सक्ता में रहे हैं कॉंग्रेज भी सक्ता में रही है आदर्णी मन मोहन सिंग ये प्रदान मंतरी थे उस वकद वो दौर मंदी का आया था जिस दौर में अमरीका कटोरा लेकर के भारत वर्ष आया था तो सवाल यह नहीं होता है कि इस बात को कहिना पड़े आसानी से कि जनता दो वह जानती है कि वहां युद दोरा है तो महेंगाई हमने जनता ने आपको मेंडेट दिया है जनता ने आपको जिम्मे रारी दी है आपकी ये जिम्मे रारी बनती है कि उस महेंगाई पे किस तरीके से कंट्रोल करें खाली इस बात को कह देना कि जनता जानती है जनता नहीं जानती है आपने मेंडेट लिया है आपने जनता का विश्वास जीता है तो जिम्मेरारी भी आपकी बनती है जिस प्रकार से अगर ताली सरदार को तो गाली भी सरदार को तो निश्चित रूप से आप ये मान के चलिए कि क्या राजसरकारों के अधिकार में नहीं है हर राजसरकार के ये अधिकार में है कि यदि पेट्रोल दाम और डीजल के दाम और गैज दाम बढ़ते हैं तो वो एक्ट है राज सरकारों का उस एक्ट के तहद वो उसका रेट घटा सकते हैं ये राज सरकारों के उसमें यह पावर होता है तो निश्य दोलू को नहीं स्तेमाल करेंगे क्योंकि अगर को यह स्तेमाल करेंगे घटाएंगे तो इनके अपने खर्चे नेताओं के जो विधायक तो आज कुल मिलाके आ्म जनता के ही जेफ से पैसा घसा जा रहा है और आने वाले समय में आम जनता की ही जेफ से पैसा घसा घसा जाएगा और कहने को तो काही दिया जाएगा रहे भाई जये श्री राम हर-हर महहा देव बहुत अच्छी बात करी, निदेन जी, अभी जो दीब जी बात कर रहे थे, उसमें एक वाइर तो अब समंझकी होगी, कुछ भी हो, एक जनता में एक मानसिटा भिक्सित हो गई है, और वो भिक्सित क्या हो है, और वही राष्ट है, राष्टवाद है, शाहध सक्तिक राष् आरख की शेल लेंगे कि करा राश्टी होना चीए हमको तमाव बातों से मुक्ति मिलने चाहिए ! हमको मुक्ति मिलने चाहिए ! जो लोग एक दूसरे पर खीसतान करते हमको उस से मुक्ति बिलनी चाहिए ! जो यह चीजें दिखाए जाती है कि दिक्वस्मीर फायर चीए सब कुछ लोग चाहते हैं लेकिन सच बात यह कि इस मानसिक्ता के साथ लोग जीवित रहना चाहते हैं जैसा दीब जी कह रहे हैं और दीब जी कह रहे हैं गर हिसान नहीं होता तो इस सरकार तीन-चार बार कैसे रख साथ आपने बिलकुत सही प्रस्ट उठाया है कि जनता ऐसा चाहती है लेकिन सच बात यह कि जनता ऐसा नहीं चाहती है कोई भी भारत जनता यह चाहती नहीं है जनता यह कहती है जनता यह मानसिक्ता विख्षित हो गई है कि राष्ट के लिए आप सब भूं छेल लेंगे थ्वाव यह मैं उसी मुद्धे पर आना चाह रहा था यह इमानदार लोग यह चरित्रवान लोग यह राष्ट्रवादी लोग जब से इस देश की सरकारों में आये हैं जो ऐसा कि अभी बिसरा जी कह रहे थे कि चार चुनाओं हो गए और चवदा और फिसंत्रा फिर उन्नीस और इसके बाद में बाइस हो गया ठीक है तो मैं यह प्रसंद जानना चाहता हूं कि आखिर जब से यह इमानदार लोग राष्ट्रवादी लोग चरित्रवान लोग आ जाए तो जाए सरकाही संपत्रियों कि स्थिती देख लिए आज कि सब्सक्राइब कि तफसर लेकर बेंश दी गई खाया कि कितना भी इससे पैसा ले लिए गया तो आखिर इसके पहले जो सरकारें थी और जब से इमानदार लोग आ गया इस पैसे का कि देश में विदेशी प्राइब करफ़ा भी बढ़ा है अमकैन शॉनका को नमें बीचा हो इससे पार पूरे इनके कारकाल में 14 के बाद से ले दीजिए और कभी 8000 रुपए भी नेटेश किया 3000 से ले करके और 2000 से ले करके और 5000 के बीच में लगातार कच्छा तिल रहा है तो वो समय का जो प्राफिट ता वो कहां चला गया अरे वो प्राफिट आतना से यह था तो देश के कम करज चला हुए इस प्रदेश के अन्दर जिस तरीके से लोगों की अध्याय की गई है आपको मैं तालिच गंटे के बुर 12 कम में जर उठी है यह किष कर रहा है और सिर्फ राष्टवाद के नाम पर लोगों को गुम्रा करने का काम कर रही है और दीब जी राष्टवाद के मुद्धे पर क्या आप लाव उठा रहा है नमबर एक नमबर दो ये भी बात है कि जैसा भी अमरे कॉंग्रेस के दिनित बात पर जी कह रहे थे इन्हो करके भी बात कर रहा हूं कि ये जो बैट है इतने परसंट ले लिया जाता है यूपी में या राजियो में इसी परकार से एक्साइज ड्यूटी और इसेंसियर एक्साइज ड्यूटी एक्स्टा एक्साइज ड्यूटी के नाम पर जो कें सरकार पैसा लेती है क्या कारण है क लेकिन आप ये कोशिश नहीं करते हैं कि यह अपने और से थोड़ा घटा दीगे जंता पर बोढ़ना पड़े तो इसके बारे भी क्या कहेंगे नंबर ए सवाल पहला कि यह क्या राष्ट बात के नाम पर आपको यह लग रहा है कि अरे तो देश हमारे साथ में कुछ भी करें और दूसरा सवाल कि जो यह एक्साइड यूटियो बैट क्यों ने कम किया जाता है पहले प्रस्ण जो राष्टवाद के नाम पर जंता हमारे साथ है जहां तक इसका जवाब है तो पहली बात तो अगर हम यह कहें कि जंता को गुम्रा किया जारा तो यह जंता का अपमान है जंता बहुत समझदार है वो अपना हित अहित सबसमझती है तो सिदाजी ने कहा है कि जंता को गुम्रा किया चड़ा देगी आप गलत बात कर रहे हैं यह कहा कि जंता ने अगर आपको मेंडेट दिया है या किसी राजनेतिक दल को दिया तो यह उसकी जिम्मे राष्ट बन हैं तो यह तो मानों हिंसान है वो अपना हित और अहित हर चीज में समझता है उसको पता है कि कौन सी चीज उसके भले के लिए है कौन सी चीज उसके भले के लिए नहीं है दूतरी चीज आई कि जो रेट घटाने और बढ़ाने की बात तो आज भी पूरे देश में अगर प डाज्यों में ज्यादा है जहाँ पर की बारति रंता पार्टी की सरकार नहीं है लिखापली में का यह हमहारे बताने से होगा सब्सक्राइब लोके अपना देख लेख लेंए अपर लें समझन अपना दूसरी चीज़ फिर आती बात की कम क्यों नहीं किया जा सकता है कि इन सर सबको करना चाहिए इसमें कोई गलत भी नहीं है केरल मॉडल जहां तक बात है आप यह देख लीजिए कि हम तो इस बात बहुत आश्चर चाहिए थे कि पूरे भारत वर से कोरोना लगबग खतम हो गया लेकिन केरल में कोरोना लगातर बना रहता है इतने पड़े लिखे है इसके बात भी वहाँ पर कंट्रोल नहीं उपाता है तो इसके पीछे के कारणों की जाच करना बहुत ज़रूरी है हमें तो लगता है इसके पीछे बहुत इंक्वाइरी की ज़रूआ थे कि वहाँ पर ऐसा क्या काना है केरल में और दिल्ली में या महाराष्ट में जहां सकता जनता ने सौपी है कि आप इस देश का शासन चलाइए यह उसकी जिम्मेदारी है कि वह जनता का ध्यान लगके हर तरीके इस ध्यान लगके मालिजे कहीं कुछ गलबली हो रही है तो इसको ठीक करने की जिम्मेदारी उसकी है इसी काम के लिए उसको बैठाला गया है औ और हमें लगता है कि बारती जन्ता पार्टी इस मामले में बिलकुल सजग रूप से काम करती है, हमें लगता है कि 2014 के बाद से केंद में मानी नरेंद बोदी जी की सरकार आई है, तो इतनी छोटे-छोटे मुद्दों पर जन्ता के ट्वीट पर भी रिस्पांड करने वाली ज जो मंत्री थे, उन्होंने उसको तुरण एक्षिन लिया, इस तरह छोटे-छोटे मुद्दों पर, जिस तरीके इसके पहले जब विदेश मंत्रा ले जो काम कर रहा था, सुसमस्राजी के नियुटत पर उसमें आपने देखा कितने बढ़िए तरीके से काम कर रहे हैं, बार्ति जन्ता पार्टी की विदेशनीज की प्रसंसा और कोई नहीं, इवन वो देश कर रहा है, जो की अपने आपको भारतवर्त का सबसे बला सा तुरसमस्ता है, मुल्द प्रदान मंत्री खुले हाम तोर पर इस तरह के कह रहा है कि ये भारति जन्ता पार्टी की, हम करें हम साटिफिकर नहीं दे सकते हैं जनता साटिफिकर दे सकती जनता साटिफिकर नहीं देती विदेशी लोग साटिफिकर देते हैं और भी तरह तरह किसे लोगों को लगता है कि हाँ ठीक है यह काम ठीक हो रहा है उसका उसका प्रमापत कहीं न कहीं से मिलता रहता है पर कभी भी निरंकुष हो सकती है थिक बात है तो इस समय माली जै यह लोग विपच में है रहे किसी मुका मिलता है काम करने का मुका मिला है तो अपनी इस जिम्मेदारी का पूरी सद्धा से पूरी जिम्मेदारी से निर्वेंद करें और जंता को दिखाएं कि हम आपके साथ में का यह तो क्या मैं यह मालूंदिनें को आपकी है यही शमता नहीं रह गई बिहोत का वह स्वर नहीं रह गया दिखितेम जो है विजे पी यह पी को ला मिलंदा नंबर एक और नंबर दो आहि हम यह करना चाहते हैं और तीसरा अगर यह देखा जाए तो जनता भी आपके उपर विश्वास नहीं कर रही है कि भाई हम कॉंग्रेस से कोई रात मिलने वाली है तो क्या इकसी का फैदा जो है वीजेटी उठा रही है देखे सबसे पहले बात तुम आपको पहली बात का जवाब देदें कि कॉंग पर लड़ाई लड़ता हुआ दिखेगा निश्चित रूप से चाहे हो महंगाई हो चाहे लाइन आडर हो आपको कॉंग्रेस का कारकरता सड़क पर दिखेगा दूसरी बात यह है तेशाभी मिस्ट्रा जी ने कहा देखिए आदर्ली प्रदान मंत्री जी आदर्ली योगी कभी विपक्ष को एहम मसलों पे बैठाला ही नहीं चाहेते हैं अगर कभी उन्होंने बैठाला हो आप बताइए हमारे यहां सिर्मति इंद्रा गांदी जी अपने नेताओं से वो राय नहीं लेती थी जो माननी पूर प्रदान मंती अटल वियारी बाच्पेई जी को बुल में अगर सबता को विपक्ष को नेताओं करना मंत्री विपथ को सामिली नहीं करना चाहते हैं बुलाना नहीं चाहते हैं तो आमंत्रन के वह नहीं रहा है और दूजरा विपष ये पास अटल जी जैसा को ब्यक्त भी नहीं है जिससे वो राय बैसम्दा लेनीट की जबूए पड़े तो सच बात तो यह है और आप लोगों किया तो खुदी क्या इस्थिति यहां यह दुनिया जानती है तो आपको क्या यह मानने में यह स्विकार करने में क्यों गुरेज है क्या विपच्च की वो इस्थिती नहीं रहे गई है जिसके कारण जो है भाजपा को कुछ सोचना पड़े यह मेरा करना देखिए आदर्ली वर्मा जी कहीं ऐसा नहीं है उस बकत भारती जंदा पार्टी की एक सीट हुआ करती थी दो सीटे होती थी हमारी फुलिए सकार लाई बात पर जैसा डेता भी तो था उनके पास प्रदेश अब समाला है यह आप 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 ने यह कैसे कह दिया कि हमारे आवो नेता नहीं है अरे आदर्ली नरहें मुदी जी को गुलाब नभी जी जादा अच्छे लगते हुनी को बुला करके कम से कम बैट करके उनी को सामील कर ले हाँ चा यह बात चीज़ है आप भूमिका पड़ी अहम हो गई है इस प्रदेश में और अख्रेश जी ने तो ऐसा लगता है कि आज से मिलकूँ कमान समाल लिए कि सदन से ले करके सवाग तक हम अप संगर्स करेंगे इसलिए उन्हों ने जो दिल्ली से अपना नाता आता भी तोड़ लिया तो ऐसे विपच्च की भूमिका में बैठाला है तो वह सदन में रह करके और जनता की आवाज को बुलंद करने का काम करेंगे जो विपच्च का एक फर्ज होता है वह उन्होंने बाइमानदारी काम किया है और यही करना चाहिए था उसके उनके फैसले का पुरी पार्टी ने और सा कि पूछना चाहता हूं कि भारती पार्टी जब चुनाओ लड़ने आई थी तो कि आपने चुनाओ घुफणा पत्र में ड़कलेर करके आई थी कि हम चुनाव में के बाद आएंगे तो डीजल के रेट बढ़ा देंगे पट्टोल के रेट बढ़ाएंगे गयर सिलेंडर के धाम बढ़ा देंगे जुआ हम सार्चीज के रेट बढ़ाते जाएंगे लाइंड डार को पूरा बरबाद कर देंगे रोज अत्याय करवाएंगे क्या ऐसा मेंडेट जनता ने उनके लोग लुवावन गोशना पत्र के आधार पर मेंडेट दिया था कि आप आएंगे तो प्रदेस में रामराज इस्थापित करेंगे, महगाई को कम करेंगे, और लोगों को सिच्छा की बेवस्था करेंगे, अभी जैसा करेंगे, कि इनकी सरकारना इवे किया, ये शच्छा काम विस्थारी क्रांटी त्यों नो जाल झेंगे, इनसे बेहतर कोई जानता नहीं, मुझे सिर्फ यह कहना है, और जैसा कि यह जनता ने बहुत सब्सक्राइब करने में भारती जनता पार्टी को महाराथ हांसिल है। कि एक जनता में मानसिकता और भी डेवलफ हो रही है। जनता जो है इस महेंगाई की मार को जहलेगी। लेकिन विपच्छ तो बार बार के कह रहा था कि यभी चुनाओं खतम होंगे तुरंट पेट्रोल के दाम बढ़ने वालें सिलेंडर के दाम बढ़ने वालें। जनता ये सुन रही थी उसके बाद भी जनता ने चुनाए उससे को बहसे हमने का कि क्राउड जो है कभी कभी गलत फैसले लेता है। है एक बार फैसले ले सकता गलत चार-चार बार बार तो गलत फैसला pakai क्राउड नहीं ले लेगी क्योंकि उसको को पता है। तो उसमें जंता का ही दिख चुपा होगा, इसके लावा कुछ नहीं होगा, दूसरी चीज. नियत उसकी, तुनियत साफ है, क्योंकि यहां पर ना तो परिवार को पल्वित, पुश्वित करने वाली कोई सरकार है, ना किसी वर्ग का, किसी वणड का, किसी का, मल्ब करने वाली सरकार यहां सबका साथ सबका विकास इस तरीके का काम करने वाली सरका नि दूसरी साथ यह है कि देड़ां की स संपतित नहीं कि इसी बात को का वही बार की विश्यांतर हो जाएगा मुझे मिस्टरा जी की बाट पर अभी जवाब देना है आप ने कहा कि ये बाती जन्ता पार्टी किसी परिवार को पलवी कुस्ववीत करने के लिए नहीं है बस और तीन लोगों के नाम ले करके आते हैं अटल वियारी बाचपे जी नर अटीर के कहा से नराग ठाग और कि पलाया करते तो पानी पलाते तो और सिसका सं要 Ah! पूरी की पूरी विपच्च भीहिन हो गई संसत तो उस दोर के लेताओं में एक मोरल था कि सदन से दो सदस्चों का स्थीफा कराया गया और भारती जनता पार्टी जो उस समय होती थी अटल जी और अनी जैसे लोगों को चिता कर संसन में विपच के रूप में लाया गया और आज जो लगाता है मैं देखने हैं जा रहा हूं कि कल जो बिदान परिसात का चुना हो है कि लोग पिदाय के पत्यासी जो बिपच का एक मात बिपच की भूम का समाजवादी पार्टी निभा रही है बारती जनता पार्टी जो लड़ रही है उनके पर्चा नहीं आकिल पुलिस खड़ी है पुलिस मूग दर सक है और भारती जनता पार्टी के लोग पत्यासी का पर्चा च लिए गया चलिए अब मैं इस वज बात में डिसक्रसन करेंगे अभी जरा थोड़ा सा इसी पर डिसक्रसन करके हम इसको बात करना चाहते हैं सबसे पहले दिने जी मुझे एक बताईए क्या आपको लगता है कि महगाई का जो यह सरूप है यह और विक्राल होगा लोग कहते है कि पंदर रुपए और बढ़ जाएंगे बीस रुपए बढ़ जाएंगे क्या आपको लगता है और दूसरा क्या इसका कोई विकल्प आपके पास है कि कैसे लोग की जा इसको निश्चित रूप से आप मान के चलिए कि आने वाले समय में चरम सीमा पर महेंगाई होगी और बाती जन्ता पॉल्टी वाले के पास सिफ यही बात होगी कि यहां यूद दोरा वहां यूद दोरा दूरी बार में मिस्टा जी की बात की बार बार यह कह रहे हैं कि हमारी सरकार की नियाद ठीक होती तो चुनाओं वो धर्मवात पर ना लगते मुद्दों पर चुनाओं बात है अब चुनाओं के बात में भी तो महेंगाई की बात करें महेंगाई का स्वरूप क्या आपको लगता है बहुत विक्राल होगा नमबर एक क्या आपके पास भी कोई विकल्प है या कोई ऐसा समाधान है कि जो बीजेपी पूछे या योगी सरकार पूछे तो आप उसको बता देगे हाँ आप ऐसा कर दीजे तो जनता को रात मिल जाए क्या ऐसा कुछ है आपके पास निश्चित रूप से यह विकल्प रहती है और समाजवादी विकल्प रही है कि किस तरीके से सरकार अपने खर्चों की और बिलास्ता की कटोती करें और जनकल्यान में ज यह जाते हैं सर्टी के चाहिए श्चित नहीं होने चाहिए इनके यां तो हराम खोने की बात है लेकिन जन्ता का यह होता है कि किस तरीके से अब मैं बात उसकी को लेकि रहा हूं कि किसान हमारा आप किसान को क्या दो आजार रुपए दे देने से बारत आप मेंद बनन उसको ब्रॉस्था ऐसी है टैक्सेज घटाए जाए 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 बाइगा बाइगा अब बिक्राब लेगी या इस पर इंकुस लगेगा निश्चत रूप से मेंगाई ही अक्याले बिक्राल रूप लेगी मेंगाई के साथ बहुत सारी चीज़े बहुत सारी चीज़े अभी बदलने जा रहेंगे और एक कांथी का महल होगा इस देश के अंदर चलिए दीब जी मैं आपसे जलना चाहता हूं कि आप भी यह मानते हैं कि क्योंकि आप तो कह रहें कि युद्धु चलना है तो है कि जैसे कि आप कह रहें राष्टवाद है लेकिन क्या आप भी कोई इसका विकल्प लगते हैं कि अरे बहुत पंदार रुपए की बात आएगी तो हम इसकी जबे पर यह काम करेंगे क्या है कुछ विकल्प की जहां तक बात है जो आयल का विकल्प है उस सरकार ने उसके गलिए पूरे देश भर में हूं एक संख्या ति संख्य संघ्च्छ यार् jetzt नहीं है इतने सारे चार्जिंग स्टेस Guru वेकिल्प के लिए Initiक, अशिस के है दू. एक चीज दूतरी चीज वैकल्पिक उर्जा जैसे अपनी यह पमन उर्जा होती है सोर उर्जा होती है उसके प्रोग को बढ़ावा देना इन इन दोनों मलब चीजों में सरकार पूरे विश्व में नेतर तो कर रही है आज की तारीक में सोर उर्जा को वन वन सन वन गिर्ड पूरे जी से और उमें लगता है उसा में बहुत बड़ा काम करने जा रही सरकार तो यह यह सारे जो वैकल्पिक साधन है उनका उप्योग करके सरकार इन सब चूचों पर नियंतल करेगी इनका अपने बोग कम होगा और अपने प्समें के नियंत्र पनाएगा तो यह 100% होगा चलिए बहुत बहुत धन्वाद बहुत धन्वाद धीव जी आपको नितेंजी आपको और दिनेश जी आपको और निश्यत रूप से आज एक बात तो सामने आई है महेंगाई पर रही उसके कुछ कारण है जनता उसे आपजर्व कर रही है चाह या राष्टबात की बात हो या कुछ भी हो या यह भी माल लिया जाए कि जनता का भी इतना प्रिकास नहीं हुआ है लेकिन दूजरी और सरकार जो है बिद्दुती करण करके और उसके भी कई विकल्प प्रस्तुत करके बैकल्पी कूर्जा के एक नई व्यवस्था को जन् अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें इंस्टा, ट्विटर और फेस्बु एफेस्टा, ट्विडियो सLड़्श